Hello everyone, welcome back to my YouTube channel join Indian airforce में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं मिक्स क्वेश्चनों की एक सीरीज़ लेके आया हूँ। इस वीडियो में जितने भी मोस्ट QUESTION हैं, लगभग में 24 QUESTION है, ठीक है, वो बहुत ही बहुत ही अच्छे लेवल के QUESTION। वो आप जब वीडियो देख लेंगे उसके बाद आप ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि ये QUESTION आपको किस लेवल के लगे हुए हैं, ठीक है, और एग्जाम में आ सकते हैं या नहीं आ सकते हैं। मुझे तो पता है कि 100% आएंगे, ठीक है, पर आप लोगों का देखते हैं कि आईक्यू लेवल कितना अच्छा है। तो वीडियो को ज़रूर एंड तक ज़रूर देखिएगा। और मैंने वही QUESTION लिए जो एग्जाम में आने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा रहती है, ठीक है। तो आज का फर्स्ट QUESTION है आपका, भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो इसका एक डी ऑप्शन गायब है, जिसे हम लिख सकते हैं समुद्रगुप्त, ठीक है, समुद्रगुप्त। डी ऑप्शन आप थोड़ा करेक्शन कर लीजिए, पीडीएफ बनाने में थोड़ा प्रॉब्लम हुई है, ठीक है। तो भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? फर्स्ट ऑप्शन है समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त को, सेकंड ऑप्शन है कनिष्क को, थर्ड ऑप्शन है श्रीगुप्त को, फोर्थ ऑप्शन है आपका समुद्रगुप्त को, ठीक है। तो भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो कहा जाता है समुद्रगुप्त को, ठीक है, समुद्रगुप्त को, समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट QUESTION, नेक्स्ट QUESTION है आपका, संविधान के किस अनुच्छेद में भारत को राज्यों का संघ कहा गया है? संविधान के किस अनुच्छेद में भारत को राज्यों का संघ कहा गया है? फर्स्ट ऑप्शन इसका अनुच्छेद 1, सेकंड ऑप्शन है अनुच्छेद 2, थर्ड ऑप्शन है अनुच्छेद 3, फोर्थ ऑप्शन अनुच्छेद अनुच्छेद 4, ठीक है। तो संविधान के किस अनुच्छेद में भारत को राज्यों का संघ कहा गया है? तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 1 को, ठीक है। अनुच्छेद 1 में कहा गया है कि, कि भारत राज्यों का संघ है, ठीक है फ्रेंड्स। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट QUESTION, नेक्स्ट QUESTION है आपका, प्रोटीन का उत्तम स्रोत है। प्रोटीन का उत्तम स्रोत है। फर्स्ट ऑप्शन है गेहूं, सेकंड ऑप्शन है मक्का, थर्ड ऑप्शन है दाल और फोर्थ ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो प्रोटीन का उत्तम स्रोत कौन, क्या चीज़ है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दाल, ठीक है। दाल जो है ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दाल जो है प्रोटीन का, प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत है, ठीक है फ्रेंड्स। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट QUESTION, नेक्स्ट QUESTION है आपका, जाली दस्तावेज का पता किसके द्वारा लगाया जाता है? जाली दस्तावेज का पता किसके द्वारा लगाया जाता है? फर्स्ट ऑप्शन है एक्स किरणों के द्वारा, सेकंड ऑप्शन है पराबैंगनी किरणों के द्वारा, थर्ड ऑप्शन है प्रकाश किरणों के द्वारा, फोर्थ ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो जाली दस्तावेजों का पता किसके द्वारा लगाया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका पराबैंगनी किरणों के द्वारा, ठीक है। पराबैंगनी किरणों के द्वारा हम लोग जाली दस्तावेज का पता लगा लेते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट QUESTION, नेक्स्ट QUESTION है आपका, सोन, सोने का रेशा कहा जाता है। सोने का रेशा कहा जाता है। फर्स्ट ऑप्शन है कपास को, सेकंड ऑप्शन जूट को, थर्ड ऑप्शन है पीतल को, फोर्थ ऑप्शन है रेशम को। ठीक है, तो सोने का रेशा किसे कहा जाता है? तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका जूट को। ठीक है, जूट को सोने का रेशा कहा जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, विश्व की सबसे ऊंची सड़क है। विश्व की सबसे ऊंची सड़क है। फर्स्ट ऑप्शन है काराकोरम राजमार्ग, सेकंड ऑप्शन है ट्रांस पैसिफिक मार्ग, थर्ड ऑप्शन है लेह मनाली मार्ग और फोर्थ ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो विश्व की सबसे ऊंची सड़क कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा लेह मनाली मार्ग। ठीक है, लेह मनाली मार्ग, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। लेह मनाली मार्ग विश्व की सबसे ऊंची सड़क है। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अरब सागर की रानी कहा जाता है। अरब सा, अरब सा, अरब सागर की रानी कहा जाता है। फर्स्ट ऑप्शन है बेसिन को, सेकंड ऑप्शन है कोचीन को, थर्ड ऑप्शन है सूरत को, फोर्थ ऑप्शन है लक्षद्वीप को। ठीक है, तो अरब सागर की रानी किसे कहा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कोचीन को। ठीक है, कोचीन को अरब सागर की रानी कहा जाता है। ठीक है, कोचीन को अरब सागर की रानी कहा जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारत का दक्षिणतम बिंदु है। भारत का दक्षिणतम बिंदु है। फर्स्ट ऑप्शन है आलोंग, सेकंड ऑप्शन है कन्याकुमारी, थर्ड ऑप्शन है इंदिरा पॉइंट, फोर्थ ऑप्शन है केरल। ठीक है, तो भारत का दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इंदिरा पॉइंट। ठीक है, इंदिरा पॉइंट जो है वो भारत का दक्षिणतम बिंदु है। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, भारत का दक्षिणतम बिंदु किसे कहा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C Indira point को। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारत की सबसे लंबी नदी है। भारत की सबसे लंबी नदी है। फर्स्ट ऑप्शन है गोदावरी, सेकंड ऑप्शन है गंगा, थर्ड ऑप्शन है यमुना, फोर्थ ऑप्शन है कावेरी। ठीक है, तो भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गंगा नदी। ठीक है, गंगा नदी भारत की सबसे लंबी नदी है। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। फर्स्ट ऑप्शन है जॉग, सेकंड ऑप्शन है येना, थर्ड ऑप्शन है ककोलत और फोर्थ ऑप्शन है आपका हुंडरू। ठीक है, हुंडरू।
तो भारत का सबसे ऊँचा जलप्रपात किसे कहा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जोग, जिसे हम कहते हैं गैर सोप्पा। ठीक है, गैर सोप्पा भी जिसे कहा जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट QUESTION, नेक्स्ट QUESTION है आपका, हीराकुंड बाँध, हीराकुंड बाँध किस नदी पर बना है? हीराकुंड बाँध किस नदी पर बना है? तो फर्स्ट ऑप्शन है इसका साबरमती नदी पर, सेकंड ऑप्शन है इसका गोदावरी नदी पर, थर्ड ऑप्शन है इसका महानदी पर और फोर्थ ऑप्शन है इसका कृष्णा नदी पर। ठीक है, तो हीराकुंड बाँध किस नदी पर बना है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा महानदी पर। ठीक है, महानदी पर बना है हीराकुंड बाँध। अब QUESTION आता है कि महानदी कहाँ है, कौन से स्टेट में पड़ती है? तो ये पड़ती है आपकी उड़ीसा में। ठीक है, उड़ीसा में। ठीक है फ्रेंड्स, महानदी पड़ती है उड़ीसा में, तो इसका सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट QUESTION, नेक्स्ट QUESTION है आपका, कर्क रेखा पर, कर्क रेखा पर भारत में कितने राज्यों, कर्क रेखा भारत में कितने राज्यों से होकर गुजरती है? फर्स्ट ऑप्शन है चार, सेकंड ऑप्शन है सात, थर्ड ऑप्शन है आठ और फोर्थ ऑप्शन है आपका पाँच। ठीक है, तो कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D, option number D, option number C आठ। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आठ राज्यों से होकर गुजरती है कर्क रेखा। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट QUESTION, नेक्स्ट QUESTION है आपका, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे सबसे छोटा राज्य है। तो फर्स्ट ऑप्शन है त्रिपुरा, सेकंड ऑप्शन है सिक्किम, थर्ड ऑप्शन है गोवा, फोर्थ ऑप्शन है केरल। ठीक है, तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गोवा। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। गोवा राज्य जो है वो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट QUESTION, नेक्स्ट QUESTION है आपका, रोजगार की दृष्टि से भारत में सबसे बड़ा उद्योग है। रोजगार की दृष्टि से भारत में सबसे बड़ा उद्योग है। फर्स्ट ऑप्शन है आपका लौह इस्पात, सेकंड ऑप्शन है सीमेंट, थर्ड ऑप्शन है सूती वस्त्र और और फोर्थ ऑप्शन है आपका चीनी। ठीक है, तो रोजगार की दृष्टि से भारत में सबसे बड़ा उद्योग कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सूती वस्त्र उद्योग। ठीक है, सूती वस्त्र उद्योग जो है वो रोजगार की दृष्टि से भारत में सबसे बड़ा उद्योग है। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट QUESTION, दिसपुर किस राज्य की राजधानी है? दिसपुर किस राज्य की राजधानी है? फर्स्ट ऑप्शन नागालैंड की, सेकंड ऑप्शन है असम की, थर्ड ऑप्शन है गोवा की, फोर्थ ऑप्शन है केरल की। ठीक है, दिसपुर किस राज्य की राजधानी है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा असम की। ठीक है, असम की राजधानी दिसपुर है, तो ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट QUESTION, नेक्स्ट QUESTION है आपका, भारत की सबसे बड़ी झील है। भारत की सबसे बड़ी झील है। फर्स्ट ऑप्शन है बुलर झील, सेकंड ऑप्शन है चिल्का झील, थर्ड ऑप्शन है सांबर झील, फोर्थ ऑप्शन है डीडवाना झील। ठीक है, तो विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है? ठीक है, विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बुलर झील। ठीक है, बुलर झील भारत की सबसे बड़ी झील है, तो फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट QUESTION है आपका, भारत की सबसे लंबी नहर कौन सी है? भारत की सबसे लंबी नहर कौन सी है? ऑप्शन नंबर ए शारदा नहर, सेकंड ऑप्शन है इंदिरा गांधी नहर, थर्ड ऑप्शन है सरहिंद नहर, फोर्थ ऑप्शन है बेतवा नहर। ठीक है, तो भारत की सबसे लंबी नहर कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी इंदिरा गांधी नहर। ठीक है, इंदिरा गांधी नहर भारत की सबसे लंबी नहर है। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट QUESTION, नेक्स्ट QUESTION है आपका, देश का प्रथम, देश का प्रथम जैव आरक्षित क्षेत्र है। देश का प्रथम जैव आरक्षित क्षेत्र है। फर्स्ट ऑप्शन है आपका नीलगिरी, सेकंड ऑप्शन है आपका सिमलीपाल, थर्ड ऑप्शन है आपका पचमढ़ी और फोर्थ ऑप्शन है आपका कंचनजंघा। ठीक है, तो देश का प्रथम जैव आरक्षित क्षेत्र कौन सा है? ठीक है फ्रेंड्स, इसका तो करेक्ट आंसर हो जाएगा नीलगिरी। ठीक है, नीलगिरी जो क्षेत्र है वो देश का प्रथम जैव आरक्षित क्षेत्र है। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट QUESTION, नेक्स्ट QUESTION है आपका, विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। फर्स्ट ऑप्शन है आपका टिटिकाका, सेकंड ऑप्शन है आपका कैस्पियन, थर्ड ऑप्शन है आपका सुपीरियर और फोर्थ ऑप्शन है आपका बैकाल झील। ठीक है, तो विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सुपीरियर झील। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट QUESTION, नेक्स्ट QUESTION है आपका, विश्व में चावल का सर्वाधिक उत्पादक देश है। विश्व में चावल का सर्वाधिक उत्पादक देश है। फर्स्ट ऑप्शन है आपका भारत, सेकंड ऑप्शन है चीन, थर्ड ऑप्शन है रूस और फोर्थ ऑप्शन है आपका श्रीलंका। ठीक है, तो विश्व, विश्व में चावल उत्पादक देश सबसे ज़्यादा कौन करता है? सबसे ज़्यादा किस देश में चावल उगाए जाते हैं, मतलब उत्पादन होता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका, ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी चीन विश्व में चावल का सर्वाधिक उत्पादक देश है। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट QUESTION, नेक्स्ट QUESTION है आपका, विश्व की सबसे ऊंची झील कौन सी है? विश्व की सबसे ऊंची झील कौन सी है? फर्स्ट ऑप्शन है आपका बोन लेक, सेकंड ऑप्शन है आपका चिल्का, थर्ड ऑप्शन है टिटिकाका और फोर्थ ऑप्शन है आपका कैस्पियन सागर। ठीक है, तो विश्व की सबसे ऊँची झील कौन सी है? तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा टिटिकाका झील। ठीक है, टिटिकाका झील विश्व की सबसे ऊँची झील है। तो फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। फर्स्ट ऑप्शन है पृथ्वी, सेकंड ऑप्शन है शनि, थर्ड ऑप्शन है यम, फोर्थ ऑप्शन है बृहस्पति। ठीक है, तो सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो वह है बृहस्पति। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर फोर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बृहस्पति ग्रह है जो सौरमंडल सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बगदाद किस नदी के किनारे स्थित है? बगदाद किस नदी के किनारे स्थित है? तो फर्स्ट ऑप्शन है आपका पोटोमैक, सेकंड ऑप्शन है आपका हडसन, थर्ड ऑप्शन है आपका टिग्रिस और फोर्थ ऑप्शन है आपका नील नदी के किनारे स्थित है। तो फ्रेंड्स बगदाद किस नदी के किनारे स्थित है? तो बगदाद जो आपका स्थित है वो किस नदी के किनारे स्थित है, ये आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए कि किस नदी के किनारे स्थित है। ठीक है, तो आप लोगों को पता चलेगा कि अच्छे अच्छे क्वेश्चन कितने अच्छे आते हैं एग्ज़ाम में। तो ये आपका जो है कमेंट बॉक्स के लिए क्वेश्चन है, तो आप इसे ज़रूर बताइएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है आपका, वायु दाब मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? वायु दाब मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? फर्स्ट ऑप्शन है मैनोमीटर का, सेकंड ऑप्शन है बैरोमीटर का, थर्ड ऑप्शन है हाइड्रोमीटर का, फोर्थ ऑप्शन है हाइड्रोफोन का। ठीक है, तो वायु दाब मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बैरोमीटर द्वारा। ठीक है, बैरोमीटर द्वारा वायु दाब को मापने का हाँ काम किया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। यदि पसंद आई तो लाइक जरूर करिएगा और एक इस रिलेटेड ग्रुप में भी शेयर करिएगा, जिससे हम लोगों की join Indian air force army और आगे बढ़ सके। ठीक है, और मैं अच्छे अच्छे कंटेंट और अच्छे अच्छे क्वेश्चनों के साथ आपके लिए इस चैनल पर हाजिर होता रहूँ। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलते हैं, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।